ड्रम और मिट्टी से तंदूर बनते हुए आपने इंटरनेट पे बहुत देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि घोड़े के गोबर, भैंसे के बाल और यूपी हरियाणा की स्पेशल दोमट मिट्टी का इस्तेमाल करके तंदूर का गमला मजदूरों की कितनी मेहनत और कुशलता से तैयार किया जाता है, जिसमें आप बड़े चाव से शादी ब्याह पार्टी और ढाबों पर रोटी, नान, लच्छा पराठा, चाप खाना पसंद करते हैं। अगर आपने अपनी ज़िंदगी में एक भी बार तंदूर का बना खाना खाया है तो इस वीडियो को बिना स्किप करे लास्ट तक देखना, आप इसका प्रोसेस देखकर चौंक जाएँगे। मिट्टी का तंदूर बनाने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है मिट्टी, जिसको यूपी और हरियाणा के गाँव से मंगाया जाता है, इसको दोमट मिट्टी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद इसमें घोड़े की लीद मिलाई जाती है, जिसको आप आम भाषा में घोड़े का गोबर समझ सकते हैं। इसके बाद इसमें स्पेशल बाल मिलाए जाते हैं और बाल मिलाने का कारण इसका ये होता है, जिस तरीके से एक लेंटर के अंदर सरिया काम करता है मजबूती बनाने का, वैसे बाल काम करते हैं। और इंडियन मार्केट के लिए घोड़े की लीद और साथ में बाल मिलाए जाते हैं, जो भैंसे के बाल होते हैं। और बहुत बारी बकरी के बाल ही मिलाए जाते हैं, बट बकरी के बाल ढाई सौ रुपए किलो होते हैं और ये पचास रुपए किलो होते हैं। और इसको सस्ता बनाने के लिए इसके अंदर भैंसे के बाल मिलाए जाते हैं। और अगर यही तंदूर इंटरनेशनल मार्केट के लिए बनाना हो, फिर इसके लिए यहाँ पे गेहूँ के भूस का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसी मिट्टी अपनी चिकनी हो जाएगी। इसके बाद फर्श पे गोल निशान बनाएँगे, जिसके ऊपर तंदूर का स्ट्रक्चर तैयार करा जाएगा, जिसके लिए यहाँ पे भैया ने पहले मिट्टी ले ली है, जिसको बढ़िया से गोल गोल गूंदा है और इसके बाद इसको पैरों से चपटा किया है। पैरों से चपटा करने के बाद यहाँ पे इसकी हाथों से पिटाई की जाती है, उसको बिल्कुल बढ़िया से प्लेन किया जाता है। और जैसे ये प्लेन हो जाता है, इसको उठा के लेके जाया जाता है, जहाँ पे इसको तंदूर बनाया जाएगा। ये देखिए भैया सारी मिट्टी को यहाँ पे बढ़िया से अच्छे से फोल्ड किया, जैसे चटाई को फोल्ड किया जाता है और अपने कंधों पे उठा लिया और अब इसको लेके जा रहे हैं और इस जगह पे रख देंगे जहाँ पे अपना गोल आकार बना हुआ था। अभी इस गोल आकार के ऊपर ही इसको गोल गोल अच्छे से घुमाया जाएगा। ये देखिए भैया जी ने अपनी मिट्टी ली और ये मिट्टी इतनी सख्त हो चुकी है कि आप इसके अंदर हाथ मारे तो हिलेगी नहीं, क्योंकि इसको बहुत अच्छे तरीके से गूंदा गया है। और जैसे मैंने आपको बताया था कि लेंटर जैसी मजबूती देने के लिए इसके अंदर भैंसे के बाल मिलाए गए थे, तो उसी वजह से इतना मजबूत हो जाता है। ये देखिए भैया ने इसको गोल गोल अच्छे से सारे के सेट कर लिया और लगभग यहाँ पे चालीस से पचास तंदूर एक बार में बनाए जाते हैं। और इसके बाद पानी लेकर इसको बढ़िया से अच्छे से चिकना किया जाता है, ताकि इसके खुरदुरे कोने जितने भी हो वो अच्छे से इसके साथ प्लेन हो जाएं। और जैसे ही अपने तंदूर का पहला ढांचा यहाँ पे सूख कर तैयार हो जाता है, इसके ऊपर पिंडी और छापे की सहायता से इस पे अच्छे से मार पिटाई की जाती है, उसको बढ़िया से चपटा किया जाता है, यानी कि इक्वल किया जाता है। और इसके बाद इसका डायमीटर चेक किया जाता है कि तंदूर का स्ट्रक्चर जो है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है नहीं। इसके बाद इसको दोबारा से छोड़ दिया जाता है और जैसे ही सूख जाता है, भाई ये इतना मेहनत का काम होता है कि इसको पांच हिस्सों में अलग अलग तरीके से बनाया जाता है, क्योंकि एक स्ट्रक्चर बनाते हैं उसको पूरे एक दिन के लिए छोड़ा जाता है, फिर दूसरा स्ट्रक्चर बनाते हैं, फिर दूसरे दिन के लिए छोड़ा जाता है, और ऐसे करते करते ये पांच अलग अलग हिस्सों बनकर यहाँ पे तैयार होता है। तो देखिए पहला अपना जैसे यहाँ पे स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो चुका था, इसके बाद इसमें दूसरा स्ट्रक्चर तैयार किया जा रहा है, जिस तरीके से पहला स्ट्रक्चर तैयार किया था। प्रोसेस बिल्कुल सेम ही होता है, लेकिन बहुत ही मेहनत का काम होता है, बहुत ही ज्यादा पेशेंस का काम होता है। और जैसे मैंने इनसे पूछा कि ये आप अलग अलग हिस्सों में क्यों बनाते हैं, इन्होंने बताया कि जितना ज्यादा इनको सुखाएंगे उतनी ज्यादा मजबूती आएगी। और जिस तरीके से पहले इसको चपटा किया गया था, वैसे ही भैया ने इसको दोबारा से चपटा कर दिया है। और भैया जी की स्पीड घूमने की इतनी तेज होती है, जैसे बिल्कुल भैया जी की रेलगाड़ी छूटने वाली हो। भैया इतनी जल्दी ये ट्रेन पकड़ने जाएंगे तो वो नहीं पकड़ पाएंगे, लेकिन यहाँ पे इसको घूम घूम के, गोल गोल घूम घूम के बढ़िया से चपटा कर देते हैं और इसके बाद दोबारा से वे पिंडी छापे की सहायता से इसमें दोबारा से पिटाई की जाती है। ये देखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि पांच हिस्सों में बनाया जाता है। देखिए, पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा, चौथा हिस्सा और इसके बाद इसका फाइनल मुंह बनाने की तैयारी होती है। तो मुंह बनाने के लिए भैया जी ने पहले खिरिया से इसकी खुरचन की है, इसके बाद इसके ऊपर इसका बढ़िया सा मुंह रख दिया, जिसको बढ़िया से अच्छे से चपटा कर दिया, गोल गोल कर दिया है, ताकि आप इसके अंदर कोई भी चीज डाले, कोई भी चीज पकाए तो आपका हाथ ना कट सके। ये देखिए, अपने सारे के सारे Tandoor बनके तैयार हो चुके हैं। अब ये मार्केट में जाएंगे, आप इनके अंदर बढ़िया से नान रोटी पकाकर और आजकल के टाइम में तो चाय, टिक्का, कॉफी सब कुछ पकाकर इसके ऊपर पियेंगे। तो भाई मुझे तो Tandoor की बना के वीडियो बहुत मजा आया। अगर आपको वीडियो देख के मजा आ रहा है, जानकारी लेकर मजा आया, तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों से जोर से शेयर करें। Thank you.